hello दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते प्यारे दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों मेरा नाम है अकबर अली और आप देख रहे हैं Round to blogs. दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप सऊदी अरब में रहते हैं और आप चाहते हैं किसी को बुलाना, चाहे वो आपके फैमिली का हो, आप फैमिली वीजे पे बुलाना चाहते हो, family visit visa, या फिर आप चाहते हो कि Personal visit visa पे बुला लें, या फिर tourist visa पे किसी और कोई ऐसा इंसान आपका दोस्त हो या फिर आपके कोई रिश्तेदार हो जिसका आपसे मतलब कोई लिंक नहीं है, आप उसको बुलाना चाहते हो, तो क्या प्रोसेस है, कितना खर्च लगेगा, कैसे आप जो है उनको यहाँ बुला सकते हैं, कितने दिन वो यहाँ स्टे कर सकते हैं, तो ये सारा प्रोसेस आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि हमारा एक दोस्त है जिन्होंने अभी जो है अपनी वाइफ को बुलाया है यहाँ पे फैमिली विजिट वीजे पे, तो उन्होंने जो है कहाँ से लिया Visa, कितना खर्च आया, ये भी आपको बताएंगे, या फिर अगर आप जो है Personal visit visa जो है निकालना चाहते हो उसके बारे में भी बताएंगे। तो पहले बात करते हैं कि जो हमारे दोस्त ने Visa निकाला वो कहाँ से निकाला और कैसे निकाला। तो आप जो है अगर रियाद में रहते हैं तो रियाद के बथा में चले जाइए, वहां पे जहां पर भी वीजे का काम होता है वहां सबसे कम पैसा लगता है। हम इसलिए वहां पर बोल रहे हैं, आप वहां पे जाएंगे पचास रियाल आपसे चार्ज करेगा, पैंतीस रियाल जो है उनका जो खर्च लगता है और पंद्रह रियाल वो एक्स्ट्रा आपसे चार्ज करते हैं। उसको लेने वहां पर आपको देने के बाद में वहां आपको अपना पासपोर्ट देना होगा। उसके बाद में एक जो है अफसर पे जाएगा वेरिफिकेशन के लिए। अगर आप घर खाते में काम करते हैं, यानी अगर आप जो है किसी सवाक खास में है या कुछ भी घर का काम करते हैं, पर्सनल अगर आप किसी सऊदी के यहाँ काम करते हैं, तो उसमें जो है सऊदी का जो वेरिफिकेशन होता है, जिसको एनओसी भी बोला जाता है, नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, तो वो जरूर लगता है। तो उसके लिए क्या होता है दोस्तों, उसके अफसर पे जो है जाएगा कि ये आपका जो आमिल है ये आप इसको बुलाना चाह रहा है, आप इनको अप्रूव करते हो, आपको कोई दिक्कत तो नहीं, आप इनको एनओसी देते हो, तो वहां पर वो ओके कर देगा। जो भी आपका कफील होगा, मैडम होगी, जिसके नाम पर आपका Visa होगा, वो वहां पे अपने अफसर पे ओके कर देगा और आपका Visa जो है निकल जाएगा। उसके बाद का प्रोसेस क्या होता है दोस्तों, आपका Visa जाएगा, आप जहां पर भी भेजना चाहते हैं, मुंबई या जहां पर भी, तो मुंबई का जो है अगर आपको भेजना है तो मुंबई में आप भेजिए, वहां वीएफएस में आपको अपनी वाइफ या जिसके लिए भी आपने Visa निकाला है वहां पर भेज करके उनको वहां पे फिंगर लगाना होगा। फिंगर लगाने के बाद में जो है वहां पे आपसे चार्ज करेगा पांच हजार, सात हजार, आठ हजार, दस हजार, इसका कोई पैसा नहीं लगता है, लेकिन जिस ऑफिस के जरिए आप काम करवा रहे हैं वो कुछ ना कुछ चार्ज करते हैं, तो जो भी चार्ज वो ले आपके ऑफिस के ऊपर है। तो आपको यहाँ पे Visa दिखा देते हैं कि Visa जो होगा वो पासपोर्ट पे नहीं लगता है, Visa अलग से कागज मिलता है। यहाँ पे मैं आपको कागज दिखा दे रहा हूँ, इस तरीके का कागज जो है आपको मिलेगा। ये कागज लेकर के आप सऊदी में आएंगे तो आपका ये जो Visa का जो स्टे होता है, ड्यूरेशन जो होता है वो एक ईयर का होता है, वन ईयर का। तो इसमें आप जो है 90 डेज सिंगल एंट्री में, यानी आपका मल्टीपल एंट्री का Visa होता है ये, यानी आप एक साल के अंदर कई बार आ सकते हैं, जा सकते हैं, लेकिन आप एक बार में सिर्फ 90 दिन रुक सकते हैं। यानी 90 दिन रुकने के बाद में आपको बाहर जाना होगा, यानी कंट्री छोड़ना होगा। आप कहीं पर भी जाइए, फिर वापस आना चाहे तो आ सकते हैं। ये होता है फैमिली वीजे का जो सिस्टम है, प्रोसेस है। उसके बाद आपको बता दें Personal visit visa भी इसी तरीके से निकलता है। आपको निकालने के लिए आप जो है अगर रियाद में तो बथा में, या फिर जिस भी जगह पे आप रहते हैं सऊदी अरब के किसी भी कोने में आप जहां भी रहते हैं, वहां पर जाकर के आप जो ऑफिस में जहां वीजे उजे का काम होता है वहां पर जाएंगे तो वहां से Visa आप निकाल सकते हो। वहां पर आपसे जो है चार्ज करेगा, हो सकता है जो है सौ डेढ़ सौ रियाल इसके लगते हैं, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, जो भी वो अपना एक्स्ट्रा चार्ज अपने अपने ऑफिस का भी खर्चा लेकर के जो आपको वो चाहेगा वो उतना पैसा लेकर के आपको Visa अलाउ कर देगा, आपको Visa इशू कर देगा। तो इस पर जो है हो सकता है सौ डेढ़ सौ रियाल लगते हैं, दो सौ या ढाई सौ, तीन सौ जो भी ले, तो वो पर्सनल Visa भी आप निकाल सकते हैं। अगर आप चाहते हैं Tourist visa तो टूरिस्ट वीजे का भी यही प्रोसेस होता है। अगर आप Tourist visa इंडिया में भी अगर निकलवाना चाहें तो वहां से भी Tourist visa आप बआसानी निकल जाता है वहां पर, लेकिन चार्ज ज्यादा लेते हैं, आपसे पंद्रह हजार रुपए तक का चार्ज कर लेते हैं। यहां से अगर आप Visa निकाल के भेज देंगे, किसी को भी बुलाना चाहते हैं, अपने दोस्त रिश्तेदार किसी को भी बुलाना चाहते हैं, तो आपका ज्यादा से ज्यादा तीन सौ रियाल में काम हो जाएगा। अगर इंडिया से आप किसी ऑफिस से Visa लेंगे तो वो आपसे पंद्रह हजार रुपए चार्ज करेगा। तो ये थी वीडियो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आप किस बारे में जो है जानकारी चाहते हैं आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं इंशाअल्लाह आपको जो है उसके बारे में बताने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा।